तो हेलो जी एंड वेलकम जी। तो भाई लोग एपिसोड की स्टार्टिंग में हम बैंकहाउ को देखते हैं जो जैकवान को एक जोरदार एम्परर पंच मारता है जिससे वो दूर जा गिरता है। देन वो खड़ा होता है और कहता है कि साले बैंकहाउ तू आखिर तू हर जगह कैसे पहुंच जाता है? इस पर बैंकहाउ कहता है कि बस क्या करूं, तुम जैसे लोगों को उनकी औकात भी तो दिखानी होती है। और फिर हम ताई और रेंजो को देखते हैं जो जब बैंकहाउ को देखते हैं तो वो काफी खुश होते हैं क्योंकि उन्हें पता चल गया था वो सेफ हैं। और वो भी एक दूसरे को घूर ही रहे होते हैं कि तभी मिस किन वहां आती है जो फौरन आकर यूजी को हील करने लग जाती है क्योंकि उसकी कंडीशन बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल थी। फिर बैंकहाउ कहता है कि जैकवान तुम्हारा खेल खत्म एंड तभी वो डिवाइन थंडर की फर्स्ट टेक्निक से उस पर अटैक करता है, मगर वो शैडो डिवोरिंग टेक्निक से उस अटैक को डोज कर लेता है जिस पर बैंकहाउ डिवाइन थंडर की सेकंड फॉर्म का यूज करता है। तो सेकंड फॉर्म को देखकर जैकवान घबरा जाता है और कहता है कि ये थंडर पावर कोई नॉर्मल नहीं है, मुझे इससे बचना होगा। तो फिर बैंकहाउ सेकंड फॉर्म का यूज करते हुए जब थंडर अटैक करता है तो जैकवान अपनी फास्ट स्पीड की मदद से उसके हर अटैक से बचने लग जाता है और वो जब थक जाता है तो एक शील्ड बनाकर थंडर अटैक को डोज करने लगता है, मगर नहीं कर पाता क्योंकि बैंकहाउ की थंडर पावर बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग होती है जो उसकी शील्ड को तोड़ देती है। तो शील्ड के टूटते ही वो इंजर्ड हो जाता है और उसके मुंह से खून निकलने लग जाता है। फिर बैंकहाउ बिना कोई देरी किए सेवन क्लोन किलिंग टेक्निक का यूज करता है और जैकवान पर अटैक करता है, मगर जैकवान ब्लैक होल बनाकर उसके सभी क्लोन को ऑब्जर्व करने लगता है मगर नहीं कर पाता। और हम देखते हैं कि वो क्लोन उस पर इतनी स्पीड से अटैक करती है कि वो वहीं पर ही गिर जाता है। जिसके बाद बैंकहाउ उसे देखते हुए कहता है ये तो बड़ी जल्दी मर गया। फिर ताई डिफेंस शील्ड को रिमूव करते हैं और कहता है कि भाई तूने तो कमाल कर दिया, धोती फाड़ के रुमाल कर दिया। मगर अभी इनका रुमाल फटता है क्योंकि जैकवान दोबारा उठ जाता है और ब्लड डिवोरिंग टेक्निक से बैंकहाउ पर अटैक करता है। तो बैंकहाउ भी फौरन उस पर स्लैश अटैक करता है जिससे वो दूर जा गिरता है, मगर जब बैंकहाउ खुद को देखता है तो वो ब्लड डिवोरिंग टेक्निक से इन्फेक्टेड हो गया होता है। इस पर जैकवान हंसते हुए कहता है कि बैंकहाउ अब तू नहीं बचेगा, ये टेक्निक स्लोली स्लोली करके तुझ पर हावी हो जाएगी और तुझे अंदर से खा जाएगी। तो बैंकहाउ को इंजर्ड हुआ देख रेंजो ताई से कहती है कि जल्दी से डिफेंस शील्ड को दोबारा से क्रिएट कर लो, मगर ताई कहता है कि सॉरी, उस शील्ड को बस एक दफा ही दोबारा बनाया जा सकता था, हम हार गए हैं। तो जैकवान कहता है कि मेरे भतीजे अगर तुम्हें समझ लग गई है कि तुम हार गए और मैं जीत गया हूँ तो जल्दी से ताई फैमिली की वो सीक्रेट डिवाइन टेक्निक मुझे दे दो, क्या पता मैं तरस खाकर तुम लोगों को छोड़ दूं और अपना पालतू कुत्ता बना लूं। जिस पर बैंकहाउ कहता है कि तुम्हें कितनी जल्दी है अपनी ताई फैमिली का ट्रेजर बाहर के लोगों को देने की। तो जैकवान गुस्से में कहता है कि क्या मैं तुम्हें सेकंड अंकल की तरह पागल नजर आता हूँ जो ताई फैमिली का सारा ट्रेजर उस कमीने हांशो और शैन किंग को दे दूं। एक दफा ताई फैमिली की सीक्रेट डिवाइन टेक्निक मेरे हाथ लग जाए तो उसे मास्टर करके उनको तो मैं चुटके में खत्म कर दूंगा। भाई लोग तुम लोग हांशो को तो जानते ही हो कि जो कंटाल के हाथों मरते मरते बचा था और शैन किंग वो ब्लैक रोब वाला बनता है जिसने ताई को पॉइजन पिल दिया था। फिर बैंकहाउ कहता है कि अच्छा तो वो शैन किंग था जो बाहर से तुम लोगों की मदद कर रहा था एंड तभी वो डिवाइन पावर से अपने बाजू को ठीक कर लेता है। जिस पर रेंजो काफी हैरान होती है मगर ताई बिल्कुल भी नहीं होता क्योंकि वो बैंकहाउ की चाल को समझ गया था कि वो इंजर्ड का बहाना बनाकर ये जानना चाहता है कि आखिर इन सब के पीछे किसका हाथ है। एंड जब उसे सब पता चल जाता है तो वो अपने बाजू को ठीक कर लेता है, जिस पर जैकवान काफी शॉक होते है और कहता है कि अच्छा तो तुम तब से एक्टिंग कर रहे थे।
तो वैंगहाओ कहता है कि हाँ थोड़ी एक्टिंग तुमने की और थोड़ी मैंने, हिसाब बराबर। मगर जैकवान को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो सीधा ताई पर अटैक करके उसे जान से मारने लगता है। मगर रेंजो ताई को टेलीपोर्ट करवा कर वैंगहाओ के पीछे ले आती है और उसे बचा लेती है। फिर वैंगहाओ सोर्ड फॉर्मेशन का यूज करके एक पावरफुल स्पिरिचुअल सोर्ड को क्रिएट करता है और उससे जैकवान पर अटैक करता है, जो सीधा जैकवान के पेट के अंदर से गुजर जाती है, जिससे वो काफी ज्यादा इंजर्ड होकर जमीन पर गिर जाता है। मगर वो फिर भी हार नहीं मानता और कहता है कि मैं ऐसे नहीं मार सकता, मैंने इस दिन का बीस सालों से इंतजार किया है। एंड वो भी बात कर ही रहा होता है कि तभी वहाँ ताई फैमिली का डिवाइन सीक्रेट ट्रेजर आता है, जो कि एक स्क्रॉल होता है। पर ये कोई नॉर्मल स्क्रॉल नहीं होता, इसमें डिवाइन कल्टीवेशन की पावरफुल मार्शल आर्ट लिखी होती हैं ताकि ताई फैमिली में से आगे जाकर कोई गॉड बन सके। तो जैकवान जब उस स्क्रॉल को देखता है तो वो काफी खुश होता है और कहता है कि ये मेरा है, मैं इसे किसी को नहीं दूंगा। और वो जंप लगाकर उस स्क्रॉल को पकड़ने लगता है, मगर वो स्क्रॉल वहां से गायब हो जाता है, जिससे जैकवान सीधा ठा जमीन पर गिरता है और हम देखते हैं कि वो स्क्रॉल सीधा खुद ब खुद ताई के पास चला जाता है, क्योंकि ताई ताई फैमिली का वायरस होता है। मगर वो स्क्रॉल जब ताई के हाथ में जाता है तो वो एक जे टोकन में बदल जाता है। फिर वैंगहाओ और रेंजो उस जे टोकन को गौर से देखने लग जाते हैं और रेंजो कहती है कि अच्छा तो ये है वो ट्रेजर जिसके पीछे सब लोग पड़े हुए थे। तो ताई कहता है कि हाँ, एंड तभी वो जे टोकन वैंगहाओ की डिवाइन पावर के साथ रिएक्ट करने लग जाता है, जिस पर वैंगहाओ कहता है कि शायद ये डिवाइन पावर से एक्टिवेट होगा और वो अपनी थोड़ी सी डिवाइन पावर उस जे टोकन के अंदर ट्रांसफर करता है, जिससे वो जे टोकन एक्टिवेट हो जाता है और वापस एक स्क्रॉल में बदल जाता है। फिर सीन चेंज होता है तो ताई उस स्क्रॉल की मदद से खुद को हील करने लगता है, जिसमें मिस्किन एक्यूपंक्चर का यूज करके उसकी पावर को अनलॉक कर देती है। पर पावर के अनलॉक होते ही पॉइजन का असर बढ़ जाता है, तो फिर वैंगहाओ अपनी डिवाइन पावर का यूज करके उसके अंदर के सारे पॉइजन को खत्म कर देता है, जिसे देखकर मिस्किन काफी इंप्रेस होती है और कहती है कि मास्टर वैंगहाओ आप तो मेडिकल स्किल में भी काफी ज्यादा अच्छी हैं। तो वैंगहाओ कहता है कि आपसे ज्यादा नहीं, मैंने इसका सारा पॉइजन रिमूव कर दिया है, आप ये चाहे तो इस स्क्रॉल की वजह से डिवाइन पावर को भी कल्टीवेट कर सकता है। मगर तभी रेंजो कहती है कि अगर ये डिवाइन पावर है तो फिर तो मैं भी इसका यूज कर सकती हूँ। एंड तभी वो उस पावर से सामने दीवार पर अटैक करती है, जो इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है कि वापस आकर ताई को लगने लगता है, मगर वैंगहाओ उसे टोच कर लेता है, जिस पर यूजी रेंजो को बातें सुनाने लग जाता है कि क्या तुम दिमाग से पैदल हो, अभी ताई को तुम जान से मारने लगी थी। तो रेंजो कहती है कि मुझे नहीं पता कि क्या हुआ, अचानक से मेरी स्पिरिचुअल पावर काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई। जिस पर वैंगहाओ बताता है कि शायद तुम्हारी कुछ डिवाइन मटेरियल्स ओपन होगी होंगी, तुम चाहो तो आगे जाकर डिवाइन पावर को कल्टीवेट कर सकती हो, अगर तुमने डिवाइन पावर को कल्टीवेट कर लिया तो कोई भी तुम्हें हाथ नहीं लगा पाएगा। जिस पर रेंजो बहुत ही ज्यादा खुश होती है और कहती है कि इसका मतलब डिवाइन पावर कल्टीवेट करने के बाद मैं लोगों को सामने से जाकर लूट सकती हूँ। तो लूटने वाली बात सुनकर वैंगहाओ काफी हैरान होते हैं और कहता है कि गॉडेस बनने के बाद भी इसे लोगों को लूटना है। पर तभी मिस्किन जोर जोर से हंसने लग जाती है और कहती है कि तुम सबके सब बहुत ही ज्यादा फनी हो। तो ताई खड़ा होता है और कहता है कि हमारा डोंगचुंग पवेलियन ऐसा ही है, आप चाहो तो आप भी हमारे डोंगचुंग पवेलियन में आ सकती हो। एंड तभी वो खड़ा खड़ा ब्रेक थ्रू कर जाता है, जिस पर मिस्किन कहती है कि तुम तो होली किंग रिलम के पीक पर पहुंच गए हो।
जिस पर ताई बताता है कि वो इसलिए कि मैंने एक डिवाइन मार्शल आर्ट टेक्निक को पूरी तरह मास्टर कर लिया है। फिर बैंखाओ कहता है कि अगर सब तैयारी हो गई है तो ताई फैमिली में जो कचरा घुसा हुआ है उसे बाहर निकालने का काम शुरू किया जाए। तो ताई कहता है कि जरूर। और फिर सीन चेंज होता है तो हम ताई के ग्रैंडमा को देखते हैं जिसे होश आने लगता है, मगर शैनकिंग दोबारा उस पर कर्स स्पेल लगा देता है और कहता है कि ये बुढ़िया भी ना जब तक दिन में से तीन दफा कर्स स्पेल न लगाओ ये होश में आ जाती है। फिर हम हांशो को देखते हैं जो वहां आते हैं और कहता है कि मास्टर जैकवान मारा क्या और डिवाइन सीक्रेट टेक्निक इस वक्त ताई के हाथ में है। तो शैनकिंग कहता है कि लगता है कि इस ताई और वैंगखाओ को मुझे खुद ही देखना पड़ेगा। पर हांशो कहता है कि मास्टर उस सीक्रेट डिवाइन टेक्निक का क्या? शैनकिंग कहता है कि उसकी फिक्र तुम न करो, उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक बंदा ढूंढ लिया है। और फिर हम उस बंदे को देखते हैं जो कि ताइजिंग होता है एंड इसी ट्विस्ट के साथ ये एपिसोड यहीं पर ही खत्म हो जाता है। तो भाई लोग एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एपिसोड कैसा लगा मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। मैं मिलता हूँ तुम लोग से एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय टूरू।
目は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。